बाईस जुलाई के ईश्वर में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि बाप की मदद से सूली को कांटा बनाने वाले सदा निश्चिंत और ट्रस्टी भवा। सूली मतलब कि बहुत ही बुरी सिचुएशन, हालत हो या कोई परिस्थिति आई हो, और कांटा बनना मतलब वही बहुत बड़ी परिस्थिति या सिचुएशन बहुत ही छोटा बन जाए, कांटा जैसा फील हो, बस थोड़ा सा चुभा और बस कुछ हुआ नहीं। तो परमात्मा कहते हैं पिछला हिसाब सूली है जो हमने तिरसठ जन्म, सिक्सटी थ्री बर्थ जो हमने पिछले जन्म में जैसे जैसे हमारे अंदर काम, क्रोध, लोभ, अहंकार हर जन्म में बढ़ता गया, उसका संस्कार बढ़ता गया और हमने आत्मा के साथ में गलत गलत हमने व्यवहार करे, गलत हमने डिसीजंस लिए जिनके कारण उनको नुकसान हुआ, जो भी हुआ, तो वो पिछला हिसाब सूली है, लेकिन बाप की मदद से वह कांटा बन जाता है। परिस्थितियां आनी ज़रूर हैं, परमात्मा कहते हैं, क्योंकि सब कुछ यहाँ ही चुकतू करना है। कहते हैं ना कलयुग के अंत में कहाँ जाओगे, यहीं सब कुछ देखे जाओगे। तो हमें भी सब कुछ यहाँ ही चुकतू करना है। परिस्थितियाँ आनी ज़रूर हैं क्योंकि सब कुछ यहाँ ही चुकतू करना है, लेकिन बाप की मदद उन्हें कांटा बना देती है और परमात्मा की मदद मिलती है। बड़ी बात को कांटा बना देती है क्योंकि बड़ा बाप साथ है। तो परमात्मा कहीं ना कहीं से अपने फरिश्तों, एंजल्स, ऐसी आत्माओं के द्वारा जिनके साथ में हमने अच्छे कर्म ही किए हैं, उन्हीं के द्वारा भी हमें मदद पहुंचा देते हैं, हेल्प पहुंचा देते हैं। और वही बात जो सूली है वो कांटा बन जाती है। लेकिन इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम किसी के साथ में बुरा ना कर रहे हों, हम किसी का नुकसान ना कर रहे हों, कंडीशंस अप्लाई हैं। इसी निश्चय के आधार से सदा निश्चिंत रहो। इसी, फिर से सुने, इसी निश्चय के आधार से कि परमात्मा मेरा साथी है, मेरी हर परिस्थिति में, मेरे सूली जैसे परिस्थिति में मुझे उसे कांटा जैसे महसूस करा देगा। इसी निश्चय के आधार से सदा निश्चिंत रहो और ट्रस्टी बन मेरे को तेरे में बदली कर हल्के हो जाओ कि ये परिस्थिति मेरे लिए नहीं आई है, ये परमात्मा की हर चीज़ है, वस्तु है, वैभव है, पदार्थ है, संपत्ति है, परमात्मा की ये सब कुछ है संपत्ति। तो परमात्मा जाने, क्योंकि मैं तो सिर्फ ट्रस्टी हूँ, वो इस चीज़ को ठीक करे क्योंकि मैं सिर्फ ट्रस्टी हूँ, सिंपल सी चीज़ है। लेकिन अगर मेरे साथ में ऐसे किया, मेरे को क्यों किया, मेरे धन संपत्ति को ऐसे क्यों किया, मेरे शरीर के साथ में ऐसे क्यों किया, मेरे मन को ऐसे क्यों किया, मेरे बच्चे को ऐसे क्यों बोला, ये अगर आया, या मेरे पति को ऐसे क्यों, मेरी वाइफ को ऐसे क्यों किया, वो मेरा मेरा जहाँ पर है, फिर हम ट्रस्टी नहीं रहते हैं, फिर हमें दुख महसूस होता है और वहाँ पर हम गलती कर बैठते हैं, हमारे अंदर आक्रोश, क्रोध, ये सब कुछ आना शुरू होता है, हम ठंडे दिमाग से सोच नहीं पाते हैं फिर। तो हम जब ट्रस्टी की प्रैक्टिस करेंगे तो मन बुद्धि शीतल रहेगा, ठंडा रहेगा और सही डिसीजन आएंगे।
तो तेरे को, मेरे को तेरे में बदली कर हल्के हो जाओ। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। सोचो आप अपने लाइफ में कि मैंने क्या क्या चीज़ों को मेरा मान के रखा हुआ है, उनको अगर मैं इसी समय तेरा समझ लूँ, चाहे साथी हो, संबंधी हो, धन संपत्ति हो, परमात्मा बाबा ये आपका है सब कुछ, आप संभालो इसको, तो कितना हल्का महसूस करें। हो जाओ तो सब बोझ एक सेकंड में समाप्त हो जाएँगे, एक सेकंड में। ये मान लेना, समझ लेना और अंदर दिल से कह देना बाबा सब कुछ आपका तो है, आप संभालो। कितने हल्के हो जाएँगे। चिंता मणि से निश्चिंत मणि बन जाएँगे। omshanti.